जै मसी की दोस्तों, आज की सुरगी मन्ना का भाग हमने लिया है पहला श्यम्मिल की पुस्तक, उसका दस्वा अध्याय और उसका छटा और सात्वा वचन वचन कहता है, तब यहुवा का आत्मा तुझ पर प्रबलता से उत्रेगा, जिससे तू भी उनके साथ नबूबत करने लगेगा, और तू बदल कर और ही मनुश्य बन जाएगा जब यह चिन तुझे दिखाई दें, तब तू अफसर के अनकूल कारे करना, क्योंकि परमेश्वर तेरे साथ है, धन्यवाद पिता परमेश्यर, तेरी उपस्ति में सुख है परमेश्यर, धन्यवाद तू बताता है परमेश्यर, अपने कारें को बताता है परमेश्यर, और हमें चीना सिखाता तेरे वशनों के दोरा दोस्तों वचन क्या बताता है वचन हमें यह बताता है कि जब परमेश्र का आत्मा हमें उतरता है तो हम वो नहीं रहते जो पहले थे हम बदल जाते हैं हमारी सोचने की क्रिया बदल जाती है हमारे देखने के दृष्टी बदल जाती है हमारे सुनने के कान पूरी तरीके से पवद्रता के साथ रहते हैं हाले रिया तो दोस्तों हम पूरी तरीके से बदल जाते हैं और परमेशर यही चाहता है कि जब उसका आत्मा हम में आता है तो हम उसके तरह अपने जीवन को बिताएं हम कोई भी शरीर के अनुसार अपना कारिना करें हम कोई भी ऐसा कारिना करें जिससे परमेश्वर का आत्मा शोकित हो दोस्तों आप सूचिए आप कौन है? मैं एक आत्मा हूँ और मेरे पास स्प्राण है और मैं शरीर में रहता हूँ अब जब परमेश्वर का आत्मा हम में आता है तो ये शरीर किसका हुआ परमेश्वर का तो हमें इस शरीर को परमेश्वर के अनुसार पिताना है परमेश्वर की इच्छा के अनुसार पिताना है वचनों के अनुसार पिताना है और वचन हमें कहा मिलते हैं परमिश्र के मुख से निकले हुए पवित शास्त्र में इसलिए हमें अपने पूरे जीवन को जबकि उसका आत्मा प्रबलता के साथ हमें है जबकि उसका आत्मा सहयता के साथ हमारे हमारे अंदर है ताकि वो हमारी साहता करे, हमें संकर से बचाए, हमें बुद्धी दे, ग्यान दे, समझ दे, पूरी तरीके से हमारी साहता करने के लिए तैयार रहता है, उसका आत्मा और हमेशा हमारे अंदर रहता है, तब ही हम उसके मंदर हैं, इसलिए बाइबल कहती है, कि हमें उसकी अग अपने जीवन को बिता क्योंकि परमेशर तेरे साथ है तू महसूस करके परमेशर तेरे साथ है यह सरीके से एक मा जब गर्वती होती है एक औरत जब गर्वती होती है जब वो महसूस करती है कि एक बच्चे का बीज उसके अंदर है उसका जीवन बदल जाता है वो उस परमेश्र की आत्मा के द्वारा अपने चीवन को बिताना है। परमेश्र की आत्मा के द्वारा अपने चीवन को बिताना है। परमेश्र की आत्मा चाती है कि हम उसके अनुसार अपने चीवन को बिताएं। हम कोई भी बात ऐसा ना करें जो परमेश्र की द्रिश्ची में कलत है। मरियम ने कोई ऐसा काम ने किया। उसने दुख उठाएं। उसने दुख उठाएं। इश्ची मसी को पैदा करने के लिए उसने दुख उठाएं। जोस्तों मैं अभी कुछ समय पहले इज्राइल गया था और मैं वो जगा देखकर आया हूँ जहां पर जोसफ और मरियम नील नदी के पास तीन महीने रुके थे। छुपते हुए। चुपते हुए। ताकि वो उस राजा से छुपे हरुदा से छुपे ताकि वो इश्ची को बचा सके ताकि परमेशा की योशना को पून कर सके। वो आत्मा के अनुसार चल रहे थे। वो शरीर के अनुसार नहीं चल रहे थे। हमें भी आत्मा के अनुसार चलना है। हमें क्यानुसार चल रहे हैं इसलिए इफिसियो चार का उन्तिस क्या कहता है कि कोई अशलील बात तुम्हारे मुझ से ना निकले परंतु केवल ऐसी बात निकले जो उस समय की आवश्यक्ता क्यानुसार उन्ति के लिए उत्तम हो जिससे की सुनने वालों पर अनुगरे हो हम अपने मुझ से कोई भी ऐसा शब्द न निकले जो की घलत हो हम मसी है हम मसी है और हमारे अंदर मसी देखना चाहिए हमारे बैटने में हमारे उटने में हमारे बात करने में हमारे प्रचार करने में हमारे चलने में मसी देखना चाहिए संसार को इसलिए जब हम बात करें तो दिन के लिए च्छाप दी गई है, इसलिए हमें ध्यान देना है कि उसकी आत्मा जो हमारे पास है, छुटकारे के लिए जो हम पर है, हलेलिया, जो चिन हमारे अंदर है वो आत्मा के लिए हम अपने जीवन को जीए उस आत्मा के लिए हम अपने आपको समर्पित करें क्योंकि पवित्रा आत्मा हमारे अंदर है पर्मिश्र की आत्मा हमारे अंदर है इसलिए वो चनल हम हमेशा याद रखें उस चनल को हम महसूस करें महसूस करें और कब महसूस करेंगे जब हम परातना करेंगे जब हम परातना करेंगे परमिशर के पास रहेंगे परमिशर के उपसिती को महसूस करेंगे परमिशर के अनुसार अपने जीवन को चलाने के लिए हम उससे साहता मांगेंगे कि परमिशर हमारी साहता कर ताकि हम तेरे ही योग के बने रहे ताकि हम ते है कि उसने हमारी अपनी आत्मा हमारे अंदर उड़ेली है ताकि हम सुख हो के आए इस सुखा के दिन हम प्रात्रा करते हैं तरने वाद देते हैं पिता परमेशर ते वे पबते समर्थी नाम में अद्ब शिफा है सुनने वाले हर भाई बैन के लिए आशीर सुक और शंगाई मांगते हैं परमेशर हम सब उसकी आत्मा के चलाए चले ऐसी हम पर क्रेपा करें सुनने वाले हर भाई बैने के लिए आशीर सुक और शंगाई मांगते हैं मैं ने मैं